इस वीडियो में बताने वाले हैं जो कोई छात्र एवं छात्रा मैट्रिक में फर्स्ट डिवीजन से पास किया हुआ है तब आपको बदलाव कर दिया गया है। आपको मुख्यमंत्री प्रोत्साहन राशि हो या कन्या उत्थान योजना की तरफ से दस हजार रुपया हो, लड़का है या लड़की, सरकार द्वारा पैसा आपको दिया जाता है। अब उसके लिए आवेदन नहीं करना होगा। तो किस वर्ष के लिए आपको अपडेट किया गया है, सारा जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सरकार द्वारा ये पहले बार अपडेट नहीं है, पिछले साल से आपको अपडेट हो रहा है। जिस प्रकार से पैसा आपके खाते में पोशाक का हो या प्रोत्साहन राशि के तौर पे हो या आपको किताब का पैसा हो, साइकिल का पैसा हो, सातवें क्लास से लेकर नौवें क्लास तक आपके खाते में आता होगा, उसी जो कि खाते में आपको पैसा चला जाएगा। या आपको इंटर का पैसा था या आपको मैट्रिक का पैसा था, इसमें आवेदन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे अब आपको ये पूर्ण रूप से अपडेट कर दिया गया है कि जो कोई आदमी 2024 में पास करेगा फर्स्ट डिवीजन से, उनको किसी भी प्रकार के लिए आवेदन नहीं करना होगा। और मुख्यमंत्री प्रोत्साहन राशि हो या आपको मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना की तरफ से पैसा आपको दिया जाता हो दस हजार रुपया, इसके लिए जब आपको फॉर्म भरा जाएगा उसी समय आपको आधार कार्ड, बैंक संबंधित पूरा डिटेल्स होगा, पासबुक, आईएफएससी कोड, नाम पता सारे जो कि आपको ले लिया जाएगा और उसी टाइम आपको अपडेट कर दिया जाएगा। जब भी आप मैट्रिक में पास करेंगे फर्स्ट डिवीजन से, तो जो खाता संख्या आपने दिया होगा, आधार कार्ड दिया होगा, डिटेल्स जो दिया होगा, उसी खाते में आपको डीबीटी के माध्यम से पैसा डाल दिया जाएगा। ये आपको अपडेट था 2024 के लिए। लेकिन अभी जो कोई पास किया हुआ है फर्स्ट डिवीजन से, तो उसका मैं बता दूं, ये आपको लिस्ट एक जारी किया जाएगा, पेमेंट डोन लिस्ट। अगर उस लिस्ट में आपका नाम नहीं होगा तब जाकर आपको आवेदन करना होगा। इस पर जो कि यह काम आईटी सेक्टर के तरफ से या पीएफएमएस द्वारा, बैंक द्वारा, कॉलेज द्वारा या आपको बिहार बोर्ड के द्वारा इस पर जारी है। जैसे वहां से आपका लिस्ट जारी हो जाएगा फर्स्ट डिवीजन का, फिर से आपको मुख्यमंत्री का पैसा जिस प्रकार प्रोत्साहन राशि का हो, किताब का पैसा हो, साइकिल का पैसा हो, आया होगा पुराने खाते में, तो आपको पेमेंट डॉन लिस्ट पीएफएमएस द्वारा एक्सेप्ट करके आपको जारी कर दिया जाएगा। अगर आपका पेमेंट डॉन लिस्ट में नाम नहीं होगा तब उसके लिए आपको आवेदन करना होगा। तभी फिलहाल 2023 में जो कोई छात्र एवं छात्रा पास किया हुआ है उसको इंतजार करना है अपने लिस्ट का। तो यहाँ पे जैसे लिस्ट उनका जारी हो जाएगा या पोर्टल के माध्यम से चेक कर पाएंगे, तो आपको तीन चार लिस्ट आपको जारी होगा, जिसमें आपको दो ही लिस्ट आपको इंपॉर्टेंट होगा। एक आपको होता है पेमेंट डॉन लिस्ट, जो आपको आवेदन करने की जरूरत नहीं है। अगर उस लिस्ट में आपका नाम होगा तो जो कि सारे आपके पैसा डीबीटी के माध्यम से डालकर दे दिया जाएगा। और एक दूसरा लिस्ट होता है न्यू रजिस्ट्रेशन का, उसी आदमी के लिए आवेदन किया जाता है जिसका पेमेंट डॉन लिस्ट में नाम नहीं होता है, या उनका जो कि बैंक खाता पीएफएमएस द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाता है, या किसी कारणवश उनका खाता आधार से लिंक नहीं हो, एनपीसीआई से लिंक नहीं हो, डीबीटी से लिंक नहीं हो, तो अभी उनके लिए नया आवेदन लिया जाता है। जो आदमी आवेदन करता है, रजिस्ट्रेशन करेगा, एक महीने के बाद उसका आईडी पासवर्ड आएगा, फिर से फाइनलाइज करेगा, तब तो उनके खाते में पैसा थोड़ा लेट से आता है। लेकिन जिस आदमी का पेमेंट डोन लिस्ट में नाम होता है, उनका लिस्ट जारी होता है और 15 से 20 दिन के बाद उनके खाते में डीबीटी के माध्यम से पैसा आपको डाल दिया जाता है। तो फिलहाल जो कोई छात्र एवं छात्रा 2023 में पास किया है उनके लिए यही है कि अपना लिस्ट का इंतजार करें। जैसे लिस्ट आपको मेधा सॉफ्ट की पोर्टल पर जारी हो जाएगा तो अपना जो कि आवेदन उस प्रकार देख कर कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन होगा तो आपको आवेदन करना होगा, पेमेंट डाउन में लिस्ट में होगा तो उसका आवेदन करने की जरूरत नहीं है। साथ में इंटरमीडिएट का जो अभी आवेदन चल रहा है, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार इंटरमीडिएट में आवेदन करने का अभी फिलहाल जरूरी नहीं है। मैं आपको दूसरा वीडियो बनाकर बताऊंगा क्यों जरूरी नहीं है। यहाँ पे अगर आपको लिस्ट नहीं जारी होता है, केवल लिंक जारी हो जाता है, तो बहुत लोग मैट्रिक का आवेदन करना इसमें शुरू कर देगा। लेकिन मैं वो तरीका बताऊंगा कि आपको आवेदन करने की जरूरत नहीं होगा 2023 में, तभी आपको जो कि खाते में पैसा आएगा। लेकिन पहले आप इंतजार करिए 2023 में जो कोई छात्र एवं छात्रा फर्स्ट डिवीजन से पास किया हुआ है मैट्रिक का, तो लिस्ट जब तक जारी नहीं होगा तब तक आपको कुछ पता नहीं चलेगा। 2024 में जो कोई फर्स्ट डिवीजन से पास करेगा उनको कहीं फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है। लेकिन 2023 में जो कि फिलहाल अभी फर्स्ट डिवीजन से पास किया है उसका फॉर्म भी भरा जाएगा किसी किसी का, और किसी किसी का फॉर्म भी आपको नहीं भरा जाएगा। तो इसके लिए आपको इंतजार करना होगा। जब आपको जैसे डाटा आपको लिस्ट जारी होगा तभी आपका आवेदन इसमें करना होगा। फिलहाल आप आय प्रमाण पत्र बनवा लीजिएगा, जैसे आपको बहुत ही जल्द पोर्टल पर लिंक आपको जारी हो जाएगा आवेदन करने के लिए। लेकिन मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार जब तक आपका लिस्ट नहीं आता है तब तक आप नहीं बनवाइए, क्योंकि आय प्रमाण पत्र का वैलिडिटी मात्र आपको छः महीना का ही सब लोग बोलता है, ये सही होता है, छः महीने से ज़्यादा उसका नहीं होता है। लेकिन आवेदन में डालने के लिए बहुत लोग साल भर पुराना भी डाल देता है। तो इस प्रकार से अपना लिस्ट का इंतजार करिए, तभी 2023 के लिए आवेदन करिएगा। ये अपडेट आपको 2024 का था जिसमें आवेदन करने की जरूरत नहीं होगा, जो आदमी फर्स्ट डिवीजन से पास करेगा। और अभी भी इस वीडियो संबंधी किसी भी तरीके का प्रश्न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं हूं Raj Sharma, फिर मिलता हूं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।